Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम जुनैद है, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बात करने वाले हैं iPhone 10 की, जो कि हम करने वाले हैं unboxing. और ये एक सेकेंड हैंड फ़ोन है जो कि मैंने मंगाया हुआ है दुबई से। एक फ़ारूक भाई हैं, उनकी शॉप है दुबई में, जिनसे मैंने मंगाया हुआ है। तो चलिए करते हैं इसकी unboxing, निकालते हैं फ़ोन को। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये बॉक्स है, ये ओरिजिनल बॉक्स तो है नहीं, ये मुझे सेकेंड हैंड फ़ोन में ये मिला है। और इसके अंदर देखने को मिल जाता है नाइन डी टेम्पर्ड ग्लास, जो कि हमारी स्क्रीन को प्रोटेक्ट करेगा। और चलिए देखते हैं, निकालते हैं अपने फ़ोन को कि ये कैसा है। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे फ़ोन के ऊपर कवर चढ़ा हुआ है, इसका मतलब ये है कि ये कवर भी लग के आया हुआ है हमारे फ़ोन के साथ। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं सामने हमारा फ़ोन है जो कि बबल रैप के अंदर पैक है। तो इसे निकालते हैं बाहर, देखते हैं हमारे फ़ोन को। तो ये iPhone 10 है जो कि मैंने दुबई से मंगवाया हुआ है। और बॉक्स में देखते हैं और क्या चीज़ें हैं। आपको इसके नीचे देखने को मिल जाता है ये टेम्पर्ड लगाने के लिए ये चीज़ें हैं, और साथ में इसकी केबल है, इसे रखते हैं साइड में और निकालते हैं अपने फ़ोन को बाहर। तो फ़ोन को देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरह से बबल रैप के अंदर रखा हुआ है ये। और इसे निकालते हैं बाहर, देखते हैं फ़ोन में। जैसा कि आप देख रहे हैं कवर लगा हुआ है फ़ोन में, जो कि मुझे फ़ोन के साथ ही मिला है फ्री में। तो आप देख सकते हैं ये हमारा फ़ोन है iPhone ten sixty four G B second hand, और कितनी वेल कंडीशन में है। आप पीछे देख सकते हैं इसके बारकोड वगैरह लगा हुआ है। तो चलिए इसे हटाते हैं इसका कवर और फिर देखते हैं इसकी कंडीशन क्या है, कैसा देखने में है। मुझे तो बताया गया है बहुत ही जेन्युइन फ़ोन है। तो चलिए देखते हैं। और रिपेयर भी नहीं है, सिर्फ सेकंड हैंड फ़ोन है, यूज्ड फ़ोन है। आप देख सकते हैं डिस्प्ले भी इसकी ज़्यादा स्क्रैच नहीं है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। तो देखिए जैसे कि मैंने कवर हटा दिया है इसका, तो आप कंडीशन इसकी देख सकते हैं। ज़्यादा अच्छी कंडीशन में इसकी स्टेनलेस स्टील तो है नहीं, बट फिर भी ठीक है इस प्राइस रेंज में। तो और देखते हैं, चलिए। तो जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा इसकी स्टेनलेस स्टील की जो पॉलिश है, तो यूज़ करने की वजह से इसकी थोड़ी शाइन कम हो गई है। बाकी फ़ोन अच्छी कंडीशन में है। तो आप जैसा कि सामने देख सकते हैं फ़ोन की कंडीशन, सारी चीज़ें इसकी परफेक्ट हैं। तो चलिए अब हम फ़ोन को अपने कर लेते हैं ऑन। तो जैसा कि मैंने इसे पहले ही अनबॉक्स कर लिया है और सेटअप भी मैंने कर दिया है, तो मैं इसे आप लोगों को ऑन करके दिखाता हूँ। तो हमारा फ़ोन हो रहा है ऑन, और आप जैसा कि सामने देख सकते हैं एप्पल लोगो बन के आ गया है।
तो ये हमारा फ़ोन ऑन हो गया है। तो अब चलिए इसे चला के देखते हैं कैसा वर्क कर रहा है। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ iPhone तो काफ़ी अच्छा है, जेन्युइन प्रोडक्ट है ये। तो मुझे जिस कंडीशन में मिला है तो वो काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हैं यूज़्ड फ़ोन है ये। और काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि आप यूज़्ड फ़ोन मंगाते हैं लेकिन उसमें कभी डिस्प्ले वगैरह आपकी लोकल निकल जाती है, इसमें आप सामने देख सकते हैं ट्रू टोन आपको दिख रहा होगा सामने, ब्राइटनेस देख सकते हैं इसकी पूरी डाउन करने पे, ये फिर भी हमें दिख रहा है इसमें ब्राइटनेस की पूरी डाउन करने पर भी आप देख सकते हैं डिस्प्ले की क्लैरिटी। और जैसा कि आप लोकल डिस्प्ले जिसमें होती है जिस फ़ोन में, तो आप उसे देख के ही पहचान सकते हैं, क्योंकि उसकी ब्राइटनेस आप अगर डाउन कर देंगे तो बिल्कुल अंधेरा हो जाता है, मीन्स कुछ भी दिखता नहीं है उसमें। और इसकी ब्राइटनेस भी देख सकते हैं आप, डिस्प्ले की ब्राइटनेस फुल करने पे कितना ज़्यादा ब्राइट हो जा रहा है हमारा फ़ोन। तो चलिए इसे चला करके देखते हैं, चलने में भी काफ़ी स्मूथ है जैसा कि आप लोग सामने देख सकते हैं। तो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, बट मेरी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छा फ़ोन ये आया हुआ है। तो जैसा कि आप सामने देख सकते हैं फ़ोन की कंडीशन काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेहतर है। तो इसके बटन्स वगैरह मैं चेक करके देख रहा हूँ, सारे अच्छे से काम कर रहे हैं और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फ़ोन में। अभी तक तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आई है, अब बाकी यूज़ करने पे पता चलेगा। लेकिन जैसा मुझे सामने दिख रहा है फ़ोन काफ़ी अच्छा है, जेन्युइन फ़ोन है और ना ही रिपेयर है। सारे बटन्स इसके अच्छे से काम कर रहे हैं, स्मूथ हैं, चलने में भी बहुत अच्छा है, काफ़ी स्मूथ चल रहा है। जैसा कि आप सब जानते हैं हमारे फ़ोन की मेन जो चीज़ होती है वो बैटरी होती है। तो हमें फ़ोन ऐसा लेना चाहिए जिसकी बैटरी हेल्थ इम्प्रूव हो, मीन्स 90% से ऊपर हो। तो चलिए चेक करते हैं अपने फ़ोन की बैटरी कितनी है, बैटरी हेल्थ इसकी। तो चलिए अब हम देख बिना देर किए हुए चेक करते हैं हमारे फ़ोन की बैटरी की बैटरी हेल्थ जो है कितनी है। तो आप सामने देख सकते हैं इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी 96% है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा 96% इसकी बैटरी हेल्थ है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो मैंने फ़ारूक भाई से बोल रखा था कि मुझे 90 प्लस बैटरी हेल्थ का फ़ोन चाहिए, जैसा कि उन्होंने अपना प्रॉमिस कंप्लीट किया है। यहाँ पर फ़ोन बहुत ही अच्छा है, तो इसके लिए मैं उनको thanks कहता हूँ। तो आप देख सकते हैं कितनी मिंट कंडीशन में है। और ये जो सारी चीज़ें आप हमें सामने देख रहे हैं iPhone की, ये सारी चीज़ें हमें इसके साथ फ्री मिली हुई है। इसके साथ चार्जर है और एक केबल है और एक टेम्पर्ड गार्ड है जो कि नाइन डी टेम्पर्ड है, जो हमारी डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करेगा। और बिल्कुल ओरिजिनल डिस्प्ले है, आप इसका कैमरा देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है फ़ोन, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फ़ोन में।
तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि हमें जब भी कोई यूज़्ड फ़ोन लेना हो iPhone, आप जानते हैं जैसे कि बहुत ही महंगे फ़ोन आते हैं तो हम अगर अपना पैसा उसमें लगा रहे हैं तो हमें अच्छी तरह से देख लेना चाहिए। और यूज़्ड फ़ोन लेने से पहले आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी होंगी कि आप अच्छे से उसे चेक कर लें और उसकी बैटरी हेल्थ वगैरह देख लें और ये ज़रूर देख लें ट्रू टोन वगैरह। अगर आप iPhone टेन और इसके ऊपर के डिवाइसेस ले रहे हैं, यूज़्ड डिवाइसेस ले रहे हैं, तो आप ये ज़रूर देख लें कि इसमें ट्रू टोन जो आता है और ये तीनों ऑप्शन ब्राइटनेस के नीचे जो नाइट मोड आता है, और जब आप उसमें ब्राइटनेस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अपने आप आपको तीन ऑप्शन नीचे दिखेंगे, तो उसमें ट्रू टोन आप ज़रूर देख लें। इससे क्या होता है कि आपकी डिस्प्ले ओरिजिनल है या नहीं, इससे पता चल जाता है। और दूसरी चीज़, आप फ़ोन जेन्युइन है या खुला तो नहीं है, ये सारी चीज़ें आप चेक कर लें। और आई डिवाइस चेकर पर जा कर के आप इसे चेक कर सकते हैं कि इसकी वारंटी वगैरह अभी है या नहीं। मैं तो कहूँगा कि जो आप फ़ोन ले रहे हैं तो उसकी जो अगर वो अंडर वारंटी पे है तो ज़्यादा बेटर है। आप अंडर वारंटी के सेट लें, जिससे आपको बेफ़िक्र, जिससे आप लोग बेफ़िक्र हो जाएंगे और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि वो वारंटी के फ़ोन में है। तो कैसी लगी हमारी आज की वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और क्या आप यूज़्ड फ़ोन लेने में इंटरेस्टेड हैं या न्यू फ़ोन लेने में इंटरेस्टेड हैं, हमें ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो भी जानकारी आपको चाहिए या कोई भी क्वेश्चन हो आपके माइंड में, आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं। मैं ज़्यादा से ज़्यादा उसका आंसर देने की कोशिश करूँगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching.